तुमारा बजानू खुश्पुम स्वागाच छे। प्रदेश्ट ना जेक्स दी घुटुभाई ओन वे छे। तुमारा बजानू खुश्पुम स्वागाच छे। गुर्धन भाई जड़फिया प्रदेश्ट ना उपाध्यक्सेन जे यात्रा छे एक ने बे। एमा ए करम सद यात्रा ना इंचार छे। कौशिक भई पटेल टोटली जे स्थेट कोडिनेटर तमाम इवेंट प्रोग्राम एना कोडिनेटर छे। ओं ए आवे पहला जे गुजरात गवरव यात्रा छे एना संदर्मा एक नानी फिल्म अने एना संदर्मा जेकें तमने बतावनू छे उस्वरू करवा माटें। आपने एक गुजरात गवरव यात्रा अने केंपेंड ना संदर्मा क्लीप्स जे छे गुजरात भाजब तरप थी। ये तमने बदाने बतावे। कर दो कर दो कर दो कर दो कर हुँ गांधी सर्दार ना विचारो थी सिंचाईली धर्ती छू हुँ नरेंद्र मोदिये देश ने आपेनु उदारण छू हुँ विकास छू, हुँ छू, गुजरांत हुँ भारत ना एक मात्र हेरिटेज सिटी नुगर्व छू हुँ गरीबों माते अन्नपूना छू हुँ विकास नी उचाई छू, हुँ विकास नी लबाई छू हुँ सर्दार साहेब ने साच्ची श्रद्धान जली छू हुँ विद्यार्थियों ना हाथ मा रमती टिक्नोलजी छू हुँ नदी किनारे टेहल तो मन्मौजी छू हुँ विकास छू, हुँ छू, बुजरात हुँ लोकोंने सेवा साथे जोडतो सेतू छू हुँ गरीब श्रमिकोनी मददे आवती धन्वंत्री छू हुँ वृद्धो माते श्रमन छू हुँ आफतन समय मदद छू हुँ नौकरी छू, ब्यवसाय छू हुँ नवी सदीन अंट्रिपर्णर छू हुँ खेतर फर्ते रक्षक छू हुँ कर्फियू मुक्त राज्य छू हुँ व्यसन मुक्त समाज छू हुँ हैंड पंप मुक्त गुजरात छू हुँ नर्मदाध युक्त शहर गाम छू हुँ विकास छू हुँ चू गुजरात हुँ कडक काईदो छू हुँ तोल मुक्त छू हुँ टेंशन मुक्त छू हुँ विश्वने पोताना तरफ आकर्षतू चुम्बक छू हुँ विकास छू उजू गुजरात दस वर्ष मा गुजरात नो कुरुशी विकास दर डबल डिजित मा पहुँचियो छे दूध उत्पादन मा देश मा गौरव भेर मोखर एजिये गामे गाम पहुँचती बिजडी होई कि खेतरे खेतरे पहुँचतु पाणी लोकोंने मरती जड़पी सेवा होई कि जड़पी दोडी ने आवनारी बुलेट प्रेन होई स्मार्ट बनता शहरो होई कि इंटेनेट थी जोडाता गामडा छिल्ला बै दशक थी लगातार गुजरात ने शान्ती, सम्रुद्धी अने एक धारो विकास आपनार भाजपा उजवशे गुजरात न गौरव नी यात्रा गुजरात गौरव यात्रा हुँ विकास छू, हुँ छू गुजरात तारीख एक उक्तोबर थी पंदर उक्तोबर सुधी गुजरात न बिविध चार जोन मा भ्रमन करशे गौरव यात्रा पंदर दिवसनिया गौरव यात्रा न बैरत एक सो ओगण पचास विधान सभाक्षे त्रमाथी पसार थशे अने एक सो पचास जिकली सभाव द्वारा दरेक गुजराती ने गर्वनो अनुभव करावशे मध्य जोन मा लोह पुरुष सर्दार साहेब नी जन्म भूमी करम सत्थी तारीख एक उक्तोबर थी गौरव यात्रा थशे प्रारंब अने संखेडा, लीम खेडा, पंच महाल, वडोद्राना सावली थी लईने संतराम महराज नी भूमी नडियाद पहुच्छे अने खंभात मुका में समापन थशे सवराष्ट्र जोन मा महात्मा गांधी ना जन्म दिने बीजी ओक्तोबरे यात्रा पोर्वंदर थी प्रस्थान करशे अने आठ कोट, वंथली, उना, शिहोर, लिमडी थी निकडी ने चामुन्दा माताना आशिरवाद लईने चोटिला थी थाईने धुवाव, जामनगर, लालपुर, खंभाडिया, नंदाना थाई, देव भूमी द्वार का खाते समपन थशे उत्तर जोन मा खंभाध थी 8 ओक्टोबर थी शरू करीने खंभाध, गांधिनगर, प्रांतिच, दीसा, राधनपुर, रापर थी लईने भूज पहुँच्छे अने 14 ओक्टोबरे मांडवी पहुँच्छे दक्षेन जोन मां 11 ओक्टोबरे राज पिपड़ा थी शरू थाई, आहवा पारडी, उनी, झगड़िया थी 15 ओक्टोबरे जम्बु सर पहुच्छे आम चार जोन मा थाईने गुजरात गौरव यात्रा समग्र गुजरात ना खुणे खुणे गौरव न संदेश ने पहुचार शे आ बन्ने रच 15 मी ओक्टोबरे गांधी नगर पहुच्छे हुँ रोशन आज छो, हुँ उज्वाल आवतिकार छो, हुँ प्रगती नो साक्षी छो, खुशियों निखात्री छो गुजरात गौरव यात्रा, दरेक गुजराती नो एका जवाच, हुँ दिखास छो रच 15 मीजराती नो एकार छो, खुशियों निखास जो, हुँ थत्वा तू पिलाव वेता वगर ना राजमा पण जार्थी मोधी जी पावर मावे से ने, क्यार्थी मारू बेटू पावर कट, कट अथाई गयो से, यहला गामड़ाव माण बार कल्लाक पावर आउतो होतो, अने अवे, 24 कल्लाक, शुखिदू, हुँ कॉण चुह है, हुँ विकास चुह, हुँ चुह गुजरास, शुख जार्खोड़ी Joyu, पहला मारी पण हालत आवी जाती, फेला धीसा वगर्ना, पर मम्मी कसं, जारती मोधी सरावे आने, क्यार कर आपण ने वधारी डॉक्टर्स मल्या, वधारी इंज्जिनियर्स मल्या, और गणी दिग्री होल्डर्स मल्या शू, हूँ कॉण। हूँ विकास शू। हूँ छू गुजरा हूँ विकास शू। शू की गया ने बात्य। शू गुजरा हूँ दोधी जीनू सप्ने कलेचे जड़ जड़ अधानी जड़ जड़ अधानी जड़ अधानी जोय। आउट थतु तु पिला लूटा राओना राजमा जेटली वार पग लांबा करिये एटली वार चादर टूकी पड़ी जए आतो नरेंद्र भई आवया प्यार की आवको वदी बैंको वदी आने बैंको मा आपड़ी मुडी पन वदी साहे आने पहली वार बैंको मा केटलाए लोको ना खाता खुलिया ले हूँ कौन जू बला माना हूँ विकास हूँ जू गुजरा हूँ जू गुजरा हूँ अवे ओड क्यो गुजरा बोधी जीरू सप्न करे छे जन जन अभी साहता मोधी मोधी जू यू आउँ थदू तू पहला खिसा का त्रोना राजमा एक सान्दो न तेर तूटे आतो नरेंदर बैया आया न रहोडाम नौड आया इस्कूल मा छोडियो आई दवा खाना उमा डॉक्टर वाया मोध्कर मनने यू लगता मुविकास चू मुचो गुजरा अवे तो खान पड़ी जीरू सप्न करे छे जन जन अभी मादी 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 माद मादू बदून पाचो तड़ाम पर जयारती बाज़ा पाई ने यह थे टटटार उबँजो कपास न उत्वादन मा सर्शलाक साग बजीन उत्वादन मा पूर पाट ने फड़ फड़ा जीन उत्वादन मा आए एकदाम अडिक खाम पूर तो नहत जद्रा के थे डिदरा तमेना जद्रा ठाँ कर रो नाम पूझा को विकास शुआ शुआ करो ने ज्रत-अग झाल झाल वर्षोनो विश्वास अडिखम्मा गुजरात प्रगतिनी रफ्तार वधिशया गुजरात के पूरी थाई छे सवनी आज भरे सुख शांती नो श्वास छे समरुद्धी सवनी पास तर एक गुजराती नो छे एक अजरवा हूँ विकास चूँ हूँ चूँ गुजरात बोदीजी नो स्वक्न करे छे जन जन आई साकार हूँ विकास चूँ हूँ चूँ गुजरात हूँ चूँ चूँ प्रगदीना आपत पर सौँने साथ लईन चाले जड़पी करती काम ना कदी धकेले काले गाम गामने नगर नगर नी साथे बांघ्यों से तू हर हाथ में काम मल्यूने पूरा थाया सौँ हे तू हूँ अपि दिव्मान सौँने आपया सौ अधिकार धरेक कुजराती नोजे एक ज़वाद हूँ विकास चूँ पूँ चूँ गुजरात मोदी जीनू स्वक्न करे जन जन रही साकार हूँ विकास चूँ पूँ चूँ गुजरात बुलेट ट्रेन माँ बेसी जड़पी पार करीशू मन्जिल स्किल्ल विल्ल ना सथवारे सव लक्ष करीशू हासिल सुजलाम सुफलाम साउनी योजना सीच नर्मदानीर स्मार्ट सिटी नी संगे साउनी बदलाती तासीर सच हमेशा स्वस्त हमेशा बालक नर्ने नार दरेक गुझरा दिनों जेगे कज्रावार मूविकास छू, पूचू गुझरार मोधी जीनू स्वक्न करेचे जन जन नहीं साकार मूविकास छू, पूचू गुझरार आफत वक्ते उभार हे ए आपनी हारो हार लड़े आपना हक माटे ए कदी न माने हार अंधारा ने बढकारी ने करिया जो ती ग्राम शाती पत पर संग जाली ने करिया अमने न्याल कमण खिली उझे गलिये जन जन जे खुश हार तरेक गुझराती नो जे एक ज़ आवा मुविकाश चू पूचू गुझराती नो शप्न करे छे जन जन है साकार मुझराती थी खे भारत भारत थी खे गुझरात बोदी जी संग आगर वधिये करिये देश नुनाम संकल पोधी सिंधी मणशे बनशे देश महार दरेक गुजराती नो ठेले कट आवाच गुविकास चूँ, गुचू गुजरात बोदी जी नूँ स्वप्न करेचे जन जन आई साकार गुजरात गुवरव यात्रा नी एक अमारी नानी फिल्म अमारा प्रचार केंपेन नी क्लिपो अने यात्रा नू जे अमारी थिम सोंग हती जोया पछी आपणी बच्चे यशाश्वी केंद्रिय मंत्री प्यूस जी गोयल आपनी सथे वाद करे पहला प्रदेश ना अध्यक्स श्री जीतुपई वागाणी नो विननती करू आपनी सथे वाद करे पौर्बंदर जे यात्रा बे ओक्टबरे निकलवानी शे एमनी आगेवानी मा निकलवानी शे उँँ जीतुपई ने विननती करू आपनी सथे वाद करे क्यांदरी बेल मंत्री अन अमारू राष्टी नेत्वतुमाना एक अधनी पीविशी गोयल केंपेनिंग कमिटी ना चैर्मेन अमार अधनी कोशिक भाई बाश्री गरत भाई यात्रा ना इंचाज गोर्धन भाई आप सव प्रिंट ना इलोटोनिक मेडिया ना अत्रकार मित्रो सव नू स्वाधत करूछू गुजरात गोर्व यात्रा नू लौंचिंग करवा माटे गुजरात युनिट ना निमंत्रनने मान आपी अनने रेल मंत्री अजे याएवाचे आपनी साथ वाद्चित करवाना छे लौंच करावाना छे ने साथे साथे समग्रा रथनो जे कौन वे चे ये करमसद जवा रवाना थवानो छे तर प्रस्तान पन करावाना छे पी युजी नो आम तो परिचे ये मने उलागे चे कमारा आप पो ये ठीक ने ये प्रकारे पोतानी काम पार्टी माटे नो एक त्यार सुधी नुखरेली बधी नेतुत्व नेतुत्व नीचे अनेक चुट्णी ओपन में चीत्या चीए करे समगर आवनारी चूट्नी नी यंदर प्रचार प्रसादना मंदान औने गुजराद गवरो यात्रा ये लईने बे तबक्कामा बे भागमा में निकलवाना ची अधनी वीजी भाय रूपानी ने तुत्व नी यंदर एक प्वर्मंदर खाते प्रमुक्तरी के मारे लीड करवानी चे नायव मुख्यमंतरी नितिन बाय बिजीतारी खे करमशत्ती लीड करने यात्रा ना निकलवानी चे विशेष नहीं क्याता आप सोव नू स्वागत करूछु युष गोयलजी नू स्वागत करूछु और एमने ज विनेंती करूछु आप सोव नी साथे वाच् चिंग पन ये करावे गुज्रात आवी सक्यो पाचर्ड महामना एक्स्प्रेस नो वड़ा प्रधान नरेंदर भाई ने हातो ती फ्लाइग ओफ थे यूथूब वडोद्रा थी वडोद्रा भरूज सुरा थी वारानसी सुदे जवानिया थी महामना एक्स्प्रेस अने आजे मा दुर्गानो दि बुलेट ट्रेन मादे नवराते नी पेल आए वात रेल मंत्री थवा पचिती जो विजिट चे हैं यां आजे मा दुर्गानो दिवस चे अमें मा दुर्गाने नमन करे चे शांती नी प्रतीक चे मा दुर्गा बुद्धी नी प्रतीक चे शक्ती नी प्रतीक चे लक्ष्मी नी प्रतीक चे अने आपनी सब मी माता चे अने मने लागे चे जे रिते मान्य पंत पधान अब पाच्चो विश्य पंत्रप्रदान नो काम मा अमने देखावामा मले छे, हुँ गुज्रातनी जन्तानो अभार्व्यक करूँ छू, देशनी जन्तानी तरफ थी. कि पंत्रपदान नरेंद्रबाई मोदी आपड़ा राष्ट्री अध्यक्ष अमित्बाई शाह, आप बेवने जो नेक्तरत्व आईपो छे, देशनी विकास यात्रामा, देशनी अर्थवेवस्थामा, देशनी राजनीतिक यात्रामा. तो तमारी योगदान भारतनी इतिहास मा स्वर्नक्षे लिखवानों थसे, एट्रामाटे गुजरातनी जन्तानों बहु बहु आभार धन्यवाद, अने तमें सब ना परिवाल वालों नो तमें सब ना मारी तरफ थी नवरात्री नो बहुत-बहुत शुक्काम ना है हिंदी मैं बोलता हूँ मेरी पत्नी बोलती है ज्यादा गुजराती में मत बोलो सबको पता चल जाएगा इसको आती नहीं है 22 साल से भारते जन्ता पार्टी की सरकार ने गुजरात में सूशाशन एक पार दर्श्टा से गरीब कल्यान की सेवा में जुटी हुई इमांदार सरकार का प्रतीक बनके जिस पकार से गुजरात के जन्ता की सेवा की है यह अपने आप में बेमिसाल है जो दिशाश गुजरात में देश की अर्थविवस्था को देश के गरीब कल्यान के कारियों को प्रगती और विकास के विश्यों में जो नेत्रत गुजरात में किया गद्दो दशकों से उसका लाब आज पूरा देश ले रहा है आज सबसे लोग प्रिय नेता जिनका वर्चस्व पूरे विश्यों में देखने को मिलता है और जिनके नेत्रतों को पूरे विश्यों ने आज स्विकार किया है ऐसे हमारे सब के चाहते प्रधान मंत्री श्री नरिंदबाई मोदी और हमारे राष्ट्रे अध्यक्ष्री अमिच शाह जी जो मैं समझता हूं सिर्फ विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के ही राष्ट्रे अध्यक्ष नहीं है लेकिन जिनोंने अपने करमट और दिन और रात कार्य शेली से भारतिय जनता पार्टी को एक अलगी और्बिट में पहुचाया है आज हमारी 2014 के पहले 6 सरकारे थी राज्यों में आज 18 सरकारे देश में भारतिय जनता पार्टी और हमारे सयोगी दलों की है तो मैं समझता हूँ ये दोनों निताओं ने जिस पकार से देश की राजनीती को बदलाव, ट्रांस्फरमेशन की तरफ जिस पकार से देश की अर्थव्यवस्ता और विकास यात्रा में ट्रांस्फरमेशन किया है विश्व में सबसे तेज गती से बढ़ने वाली अर्थवेवस्ता बनाया है उसके लिए वास्तव में जितने गुजरात की जन्ता का हम धन्यवाद करें वो कम होगा बीजेपी के शासन में गुजरात में बहुत तेज गती से प्रगती और विकास हुआ है जिसमें इतने कम समय में दो दशकों में इतना विस्तार से हर शेत्र में काम हुआ हो कुछ आकड़े मैं आज देख रहा था मुझे लगा उनके उपर जरूर नजर डालने में एक भाव आएगा कि कैसे विकास की आत्रा गुजरात की रही है एक सभाविक है जब अर्थ विवस्ता देखते हैं तो ग्रॉस स्थेट डुमेस्टिक प्रॉडटक कितना उत्पादन होता है कितनी कितना उत्पादन प्रदेश के अंदर गुजरात में हुआ उसको एक सभाविक है देखा जाता है और जब मैंने गुजरात का जीस्टिप को आप नजर मारी तो 95-96 से 15-16 तक बीस वर्षों में 15 गुनाव रिते 15 ताइम्स मात्र बहत्तर हजार क्रोड से बढ़के 10,34,000 क्रोड इतना बड़ा चलांग जीस्टिप में उत्पादन में जो गुजरात में देखने को मिला है और उसके फल सुरूप जो लोगों की समान में आए है पर क्यापिटा इंकम वो भी लगबग 10 गुना बढ़ गई यह अपने आप में अजूबा है शायद ही कोई प्रदेश में इतनी व्रितिक कभी हुई होगी जिसका अधिकांश समय मानने प्रदान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी के नित्रतों मेरा उसके पहले केशु बहई थे, उसके बाद अनंदी बैंती आज हमारे लोगप्रिय मुख्यमंत्री विजेबाई रूपानी और उपन मुख्यमंत्री श्री नितिन भाई पटेल और सभी हमारे गुज्रात के निताओं के नित्रतों में हो रहे हैं यह वास्तव में बहुती नए रूप का डिवेलपमेंट का चित्र है इसी पेकार से अगर हम बजेट का आकड़ा देखें वीज साल पहले बजेट मात्रत 10,873 क्रोड रुपय था 10,873 क्रोड आज 2016-2017 में वो बजेट एक लाग 71,000 क्रोड रुपय हो गया है लगबग 16 गुना सभावे के अगर 16 गुना बजेट होता है तो उतनी ज़्यादा रेवन्यू आती है उतना ज़्यादा डिवेलप्मेंट के ओपर गरीब कल्यान के कारियों में खर्चा होता है और वो भी आकड़े एकड़म हैरानी वाले आकड़े मैं उस पे भी आता हूँ एक दो मिनिट में किसानों का विश्या अगर देखें खास तोर पे तो एक बहुत महत्वपून बात जो गुजरात में ही देखने को मिलती है वो है कि किसानों की जो प्रगती और विकास हुआ है वो देश से लगबग दुगना हुआ हमने पूरे देश के आकड़े अगर देखें तो एग्रिकल्चरल आउटपूट देश में as a percentage of total GDP पूरे अर्थवेवस्ता का अगर भाग देखें तो किसानों का आउटपूट लेकिन गुजरात एक ऐसा प्रदेश है जहां उध्योग का भी घटन हुए है उध्योग में भी प्रगती हुई है और किसानों की सम्रुद्धी में भी प्रगती हुई है ये डूट गुरोथ बहुती रेर केस में देश में देखने को मिलेगा और कुछ आकड़े तो बहुती है एहरानी के हैं उधारन के लिए कॉटन कापूस 24 लाक बेल्स बनती थी आज 91 लाक बेल्स चार गुना बढ़ गया ग्राउंट नट दो गुना बढ़ गया फ्रूट फल चार गुना बढ़ गया मतलब 21 लाक टन से सीधा 85 लाक टन वेजिटेबल्स बीस लाक टन से 126 लाक टन साड़े छे गुना बढ़ गया अब इस प्रकार की जो ग्रोथ और ये सब वैलू आइड़िट प्रॉड़क्स में गिना रहा है जहां पर किसान की आंदनी अपर हेक्टेर बहुत अधिक बढ़ती है फूड ग्रेन वगेरा तो बढ़ता ही है लेकिन जब फ्रूट अलग कहानी बताती है समरुग्दी की कहानी जो सभी नागरिकों को सामान्य सुविदाई सामान्य विकास के अफसर देती है एक आकड़ा जो मैंने आज देखा देखने में शायद आपको उसका अनुमान नहीं आएगा कि इसके कितनी इंपोर्टेंस है आज जलवाई उ पर सबसे महत्वपून विशय माने जाते हैं पूरे देश में आप देखें तो जो फॉरेस्ट कवर है जो वन है वन का शेत्र है वो आस्ते आस्ते घटते जा रहे है गुच्रात एक अजीब नई कहानी रच रहे है जहां पर फॉरेस्ट कवर लगबग तीन हजार स्क्वेर किल किलोमेटर चोटा अकड़ा नहीं है साड़े अठरा हजार से सीधा साले साड़े एक्की सजार तीन हजार स्क्वेर किलोमेटर फॉरेस्ट कवर जिस राज्य में बढ़ता है ताक इटसेल पिसेल पिस्टोरी ऑफ प्रोग्रेस एंड कंसर्न फर दी एन्वारनमेंट और प्र मूल भूत सोच का एक हैसा है इसी प्रेकार से अगर हम सीचाई का शेत्र देखें जो खिसानों के लिए बहुत मत्वपूर्ण होता है तो ग्रोस इरिगेटिड एरिया लगबग धुगना हो गया है जो कई राज्यों में आपको देखने को नहीं मिलेगा मैं महराष्ट्रा से आता हूं महराष्ट्रा में 15 वर्ष तक कॉंग्रेस की सरकार थी 15 वर्ष में लगबग 70-80,000 करोड रुपया खरच दिया ता महराष्ट्रा में गुझरात में महराष्ट्रा की कॉंग्रेस की सरकार ने और कुछ भी वृत्वी नहीं होई इरिगेटिड लैंड में सीचाह के शेत्र में कोई व्रिद्धी नहीं होई अधिकांश में साब रश्टाचार में गया लेकिन गुजरात की सरकार ने इरिगेटेड एरिया लगबग दुगना कर दिया 35 लाग हेक्टेर से 71 लाग हेक्टेर मैंने अभी अभी बताया फैक्ट्री उद्योग का उत्पादन पूरे विश्व ने इस बात की सराहना किया है कि गुजरात में उद्योग लगाओ तो आपको सुनिश्चित है कि शान्त वातावरन बिलेगा सुम्रिद्धी होगी उद्योग पलपेगा पनपेगा अच्छी त लगबग 15 गुना पड़ा 15 ताइम्स सिर्फ 20 वर्ष में आप इसकी अन्युलाइज ग्रोथ अगर निकाले तो मतलब एक्दम हैरानी वाली ग्रोथ है मैं कैल्कुलेट भी ने कर पा रहा हूं दिस्पाइट पूरी अपनी चार्टर अकाउंटेंसी लगा के मैं 20 साल में मुझे कैल्कुलेट करने में मुश्किल होती है सिर्फ 84,000 करोड का जो इंडस्ट्रियल आउटपुट था वो बढ़के 12,70,000 करोड का आउटपुट 2014-15 तक हो गया इसी प्रेकार से बिजली का शेत्र जैसे मैं रेल मंत्री बनने के बाद सबसे पहला मेरी यात्रा होई तो गुजरात होई जब मैं बुलेट ट्रेन के उधाटन के लिए मुझे आने का सौभाग्य मिला साबर मती मैं वैसे ही जब मैं उर्जा मंत्री बना था 2014 में मेरी पहली यात्रा दिली के बाहर गांधी नगर थी और तब मैं एक विद्यार्थी के रूप में गुजरात आया था सीकने के लिए कि नरेंगर भाई ने गुजरात में ऐसा जादू किया जिससे मात्रे दो तीन वर्षों में एक ऐसा प्रदेश जिसमें बिजली सबसे महिंगी होती थी बिजली सबसे जादा कटती थी बिजली की समस्या से लोग तरस थे जूचते थे कैसे मात्रे दो तीन वर्षों में प्रदान मंत्री जी ने गुजरात को पावर सर्प्लेस कर दिया कैसे हर घर तक बिजली पहुचा दी चौबीस घंटे बिजली कैसे खिसानों को बिजली पहुची और मेरे उस विध्यारती के उस विजिट का इतना लाब हुआ कि केंद्र में भी मात्र दो वर्ष में कोईले की शौटेज खतम हो गई बिजली की शौटेज खतम हो गई देश आत्मनिर्भर बन गया बिजली मे कोईले में क्योंकि हमने कुछ किया नहीं गुझरात का मडल काट पेस्ट कॉपी कर लिया दिली में आप ने良डाया जोती दिली उतना की तीِّ जोती डिली की थी हमने दिल्ली में दीन दियाल उपा दे गिराम जोती ही उड़ना कर लिए और आप से याँ सीख के फीडर सेपरेशन कैसे गाउं गाउं तक बिदली पहुचाना और अभी हाल में मानने प्रदान मतीजी ने सवभाग्य जो स्कीम बनाई है कैसे पूरे देश में जो चार साड़े चार क्रोड लोग अभी तक बिजली से वंचित हैं उनके घर में बिदली पहुचाना ये गुजरात मॉडल को हम पूरे देश को लाब मिले उस प्रकार का कारे करने चाह रहे हैं और पर क्यापिटा कंजम्शन बिजली का उत्पाधन बिजली की फैक्टरीज तीन को ना हो गई मात्र बीजवर्शन फ्री टाइंस ऐसे अलग-अलग आखड़े मेरे सामने हैं मैं जितने आखड़े बुनों कम हैं बैंक ब्रांचेज स्टूडेंस कितने स्टूडेंस की वृद्धी हुई लेकिन एक आखड़ा बड़ा मुझे इंट्रेस्टिंग लगा जो मैं जरूर आपके सामने रखना चाहूंगा क्यों यू आ यू होतियों से संबंदित हैं गुजरात में बीस साल पहले सिर्फ साथ यूनिवरस्टी थी आज 57 यूनिवरस्टी है आट गुना एंजिनिरिंग कॉलेज सिर्फ 20 थे आज 238 है लगबग 12 गुना पॉलिटेक्निक तीन गुना एंजिनिरिंग कॉलेज की डिगरी के स्टूडेंट जो मातर दोजार दोसो पिचानमे थे 2295 वो बढ़के सततर हसार हो गये 35 टाइम्स मतलब जब आप ग्रोथ देखते हैं विकास देखते हैं तो एक होता है बहुत पांच परसेंट ग्रोथ हो गया 6 परसेंट ह हो गया साथ हो गया अब 20 वर्ष में 35 गुना ग्रोथ शाहिद ही किदर देख सकेंगे देश में और देश क्या शाहिद मुझे लगता है विश्व में ऐसी ग्रोथ बहुती रहर होती होगी ऐसी परिस्तिती में रोजकार का आकड़ा देखें तो 37,000 लोगों को 20 साल पहले र लाज 46,000 लोगों को 266,000 पीपल गेट अपॉर्चुनिटीज फॉर रोजकार जो उद्यमी गुजरात के हैं जो अंट्रपरिनरल स्पिरिट है मैं समझता हूं पूरा देश उसको देखके उससे सीखना चाहते है उसका लाब लेना चाहते है और अभी केंद्र सरकान ने अल आज में लोगों को मुद्रा योजना से स्वेम रोजगार के अफसर मिले चाहे वो बीमा योजना हो किसानों को बीमा मिले लोगों को एक्सिडेंट के लिए बीमा मिले अपने जीवन की बीमा मिले सस्ते दरों पे हरेक का खाता खुले जंदन योजना से रोड का रेलवे का हवाई जाज का हरेक का विस्तार हो, महिलाओं के लिए सुविदाएं, युवाओं के लिए सुविदाएं, हर महिला को घर में उज्वला योजना से LPG सिलिंडर मुक्त में कनेक्शन मिले, और मैं योजना है गिना हूँ तो आज रात को भोजन तक आपको यहां रहना पड़े केंद्रे सरकार और राज्य सरकार ने मिलके, जिस प्रकार से तेज कती से, और आपको याद होगा, पंततदान, जब यहां मुक्यमंत्री थे, कितने विश्यों में केंद्रे सरकार तंग किया करती थी, कुछ आगे काम बढ़ने ही नहीं देती, यहां तक कि वाइबरन श्थिति हैं कि राज्य सरकार ने मात्र एक वर्श में चार सो बिचतर निर्ने लिए मान्य विजे भाई रूपानी और मान्य नितिन भाई पटेल के नित्रत में चार सो पिछटर निरने एकी वर्ष में गरीब कल्यान के लिए मद्यम वर्ग के लिए कल्यान के लिए जंता के हित के लिए केंदर सरकार राज्य सरकार मिल के गुजरात की अर्थव्वस्ता कोई सिर्फ नहीं मदबूत कर रही है गुजरात को एक नए चरम सीमा पे लेके जा रही है विकास के प्रगती के जमहित के गरीब की सेवा के और हर वर्क को सिम्रिद्धी मिले हर वर्क के जो आकांशाएं अपिक्शाएं उसको पूरा करने में केंद्र सरकार मानने पंतपदान नरेंद्र भाई मोदी जी राजज़ सरकार विजे भाई और नितिन भाई और सबी नेता मिलके कैसे गुजरात खुश हो सुख ही हो खुशाली हो और हर व्यक्ति का जीवन अच्छा बीते उसमें लगी वी है इस प्रकार के गुजरात के गौरव को सेलिबरेट करने के लिए गुजरात के इस योगदान को सेलिबरेट करने के लिए और गुजरात के इस योगदान को जनता तक लेके जाने के लिए ये दो गुजरात गौरव यात्राओं की कलपना की गई है वैसे ही गुजरात के सुपूत और जनेत में कारवरत लोगप्रियप्रदान मंत्री नरेंद्रबाई मोधी जी के नित्रतु में जो केंडर सरकार देश का काम कर रही है उसके लिए मुझे लगता है साड़े छे करोड गुजराती भाई भेन अपने आपको बहुती गौरिन्वित महसूस करते होंगे इसलिए ये गुजरात गौरव यात्रा गुजरात के विकास को सेलिबरेट करेगी और गुजरात के युगदान से जो देश में उत्सा है देश में जो कारिकरम हो रहे हैं उसका भी सेलिबरेट करते हुए दो यात्रा हैं एक जैसा मान्या जीतु भाई ने बताया करम साथ, जो सर्दार पटेल जी की भूमी है, सर्दार वल्लब भाई की भूमी से पहली अक्टूबर को मान्या श्री नितिन भाई पटेल उपमुक्यमंत्री जी के नित्रतों में पहली अक्टूबर को चलेगी जिसमें मान्या कराएंगे और ये मध्य गुजरात और उत्तर गुजरात में जैसा भी हमने फिल्म में देखा लगबग 76 सीट्स को कवर करके 1361 किलोमीटर की यात्रा संपन होगी इसका कारे बार संभालेंगे हमारे वरिष नेता गोरदन भाई जडापिया जी और दूसरी यात्रा मन्य शद्धे मात्मा गांदी जी की जो भूमी है पूरबंदर उस भूमी से मात्मा गांदी जी की जहनती पर दो अक्तोबर को और आप सब जानते हैं इस वर्ष तो हम चंपारन सत्यागरे के भी सौ वर्ष को बड़े दुमधाम से पूरे देश में मना रहे हैं दो अक्तोबर को ये दूसरी यात्रा पूरबंदर से शुरू होगी की और इस यात्रा का नित्य तो करेंगे मान्य जीतु भाई वागानी जी हमारे प्रदेश अधक्ष और इस यात्रा को भी प्रस्थान कराएंगे मान्यश्री अमिच्छा जी और मान्यश्री विजेबाई रुपानी जी यह यात्रा सौराश्टर और दक्षन गुजरात से गुजरते हुई कि 73 सीट को कवर करेगी और 2395 किलोमीटर का सफर पार करके लगबग 4,700 किलोमीटर और और पश्टी करन करूं तो 4,657 किलोमीटर की यह यात्रा एक सो ओधन पचास 149 सीट इस पूरे प्रदेश के प्रच करेगी चारो महानगर में बाद में हमारे नेता जाके जन संपर करेंगे जनता से मिलेंगे और इस यात्रा के दौरान, राज्य के मंत्री, राज्य के नेता, केंद्र के मंत्री, केंद्र के मेता, हमारे वित्त मंत्री जो यहां के प्रभारी हैं, मान्य श्री अरुन जेकली जी, बाकी केंद्र मंत्री जो चारो सर प्रभारी हैं, यह सब इस यात्रा में अलग-अलग स् करीब करीब 138 जन सभाय होंगे 138 185 सभाय होंगे 185 सभाज और 6.5 करोड गुजरात के नागरिकों का ये गौरव की यात्रा है कुजरात की अस्मिता की यात्रा है कुजरात के विकास की यात्रा है और जिस विकास में हम सभी कुजरात के नागरिक सभागी हुए हैं जिसमें उनका योगदान है हर एक साड़े छे करोड गुजरात के नागरिकों का कि सभागिता की अभिवादन करने के लिए भारतिय जनता पार्टी ये दो यात्रा है निकाल रही है जैसे पुझ मात्मा गांधी जी और सरदार पठेल ने देश की आजादी का नित्रतों किया था वैसे आज मानने पंतर प्रदान श्री नरेंदर भाई मोधी जी ने जैसे पूरे देश की विकास यात्रा को नित्रतों दिया है जैसे भारतिय जनता पार्टी के बहुत तेज कती से बढ़ने में मानने अमिच शाजी ने जो योगदान दिया है जो नित्रतों दिया है उसके लिए हम गुजरात की जंता का अभिवादन करने के लिए ये दोनों यात्राइं निकाल रहे हैं इसका समापन समारो अंत में उसका स्थान और तिती हम बाद में आप सब के साथ शेर करेंगे उसमें मानने प्रदान मंतरी जी श्री नरेंदर भाई मोदी और राश्ट्री अध्यक्ष अमिज भाई शाह दोनों उपस्थित होंगे और इस समारो समापन समारो की जो विशेश खासियत रहेगी जो विशेश भूमिका रहेगी जो शायद भारत में इतिहास रचेगी पन्ना प्रमुक पेज प्रमुक जो भारतिय जनता पार्टी की एक कर्मट संगटना की ताकत है जो हमारे कारेकरताओं की ताकत है जिन्नोंने गुजरात में हर घर घर तक संपर किया है बूत की तो रचना है भारतिय जनता पार्टी की अब बूत के अंदर एक एक पेज के जो हमारे प्रमुक है, पन्ना प्रमुक, साथ लाग से अधिक पन्ना प्रमुक जो हमारे भारते जन्ता पार्टी की ताक्त हैं, हमारी एक प्रकार से पूरे कारे शहली की बैकबॉन है। इस साथ लाग से अधिक पन्ना प्रमुक का एतिहासिक सम्मेलन मान्य प्रदान मंतरी श्री नरेदरबाइ मोदी और राश्ट्री अध्यक श्री अमिच शाजी के नित्रितों में ये समापन समारो जिसकी तिती और स्थान हम आपसे बाद में शेर करेंगे ये मुझे लगता है एक नया इतिहास भारत के लिए ही नहीं रचेगा लेकिन गुजरात की राजनीती के लिए एक नया मोड जिसमें डेड़ सो से अधिक सीटे जीत के भारतिय जनता पार्टी फिर एक बार गुजरात की जनता की सेवा में चुट जाएगी मानिय श्री विजे भाई रुपानी और मानिय श्री नितिन भाई पटेल के नित्रतों में इसका नया इतिहास रचने के लिए ये हमारा पूरा कारिक्रम आगे का रहेगा हम गुजरात की जनता को निमंत्रन देते हैं इन दोनों यात्राओं के साथ जुड़े इसका स्वागत करें अपने अपने शेत्र में और प्रदान मंत्री मोदी जी और राष्ट्रिय अध्यक्ष हमिच शाजी साथी विजे भाई रुपानी और नितिन भाई के काम को सराना देते हुए उनके प्रयत्नों और प्रयासों को समर्थन और आशिरवाद देते वे इन यात्राओं को सफल बनाएं बहुत बहुत धन्यवाद थे मुझे महीं लगता कि HDI में पिछला हुआ है मेरे पास वो भी आख ले थे क्योंकि बहुत सारे आख ले मैंने गिना ने जो जो साउथ के आप एकाज स्टेट की जो बात कर रहे है उसमें बहुत साल पहले से जो एन राइए और फॉरण का कैपिटल काफी बड़े मात्रा में कई वर्चों से आता था वो जो उनको एज मिला वो गुजरात को नहीं मिला गुजरात की विकास स्यात्रा में जो तेज गति आई वो तो मात्रे दो दशकों की है उसके पाउजूद आप कोई भी HDI के इंडेक्स आप जो बोले उसका में डेटा आपको दे सकता हूँ अब नंबर ऑफ स्कूल्स में जो ड्रॉप आउट रेट है अगर उसको एक ले लें स्टैंडर्ड वन टू फाइव का ड्रॉप आउट रेट वो बीस साल पहले थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन थी परसें था आज गिर के माई सिर्फ वन पॉ जाएंगे तो रेशो बढ़ जाते हैं पहले जो था उससे अधेक हो जाते हैं गुजरात एक ऐसा प्रदेश है जहां पहले थर्टी नाइन था प्यूपल टीचर रेशो प्रदान मंत्री मोदी जी और उसके बाद अनंदी बैन और विजे भाई नितिन भाई के प्रयासों स से वो घटके 29 हो गया यह अपने आप में हतियासिक है आज बहुत बड़े-बड़े स्कूल्स फॉरें स्कूल्स वगेरा देखो उस लेवल पर गुजरात चला गया आप इंफेंट मॉटलेटी रेट देखिए साउट से आप कंपेर कर लिजे बीस साल पहले साउट का क्या और गुजरात का क्या था आपका दुगने से जादा था 62 था पर थाउजन लाइफ बड़्स वो घटके आदा हो गया 33 आप जो आकड़ा देखो के गुजरात ने जो एतियासिक प्रगति किये उसके लिए मैं समकता हूं गुजरात की जनता का पूरा अशिर्वाद हमें में यहां पर यहां पर यहां पर कॉर्ण पर एक संदे है बीजेपी का जो टार्गेट है वो 150 सीट्स का है गुजरात में मोर दें 156 यहां पर जो यात्रा निकाली जा रही है वो 149 सीट्स पर है दूसरी एक चीज यह दिमाग में नहीं बैठती है कि चीफ मिनिस्टर इस मिसिं चीफ मिनिस्टर एक दिन एक यात्रा में और दूसरे दिन दूसरी यात्रा में ऐसे पूरे 15-16 दिन दोनों यात्रा को वो कवर करेंगे वो एक में नहीं जा सकते हैं और पूरा प्रदेश एक यात्रा से कवर नहीं हो सकता है इसलिए चीफ मिनिस्टर आदा समय एक में आद दिवासी उन शेत्रों में और छोटे शेहरों में जाने रहे हैं यहां देना हलो हलो एक सेकेड़ सर गुजरात समय तो रोजगार एक बहुत बड़ा मुद्दा है गुजरात में भी रोजगार का एक मुद्दा है देश में भी है जितनी नोक्रिया मिलनी चाहिए उतनी नहीं मिल रही है तो केंदर सरकार क्या कर रही है क्योंकि ये सब गली से निकलती है का आवाज है ये एक प्रकार से ऐसा विशह है जो आज पूरी दुनिया ने इसको समझा है कि रोजगार का जो डेफिनिशन है रोजगार का जो आज के दिन तरीका है वो पूरे विशों में बदल पीछे तीन बहुत बड़े अर्थ शास्त्री एक माइकल पोटर है हावर्ड का कंपेटिटिवनेस के ओपर गुरू माना जाता है एक बिल गेट्स माइक्रोसॉफ जिनोंने शुरू किया था विशों के सबसे बड़े वेक्ति हैं अमीर वेक्ति हैं एक सिंगापोर के डेप पूरे विशों में जो रोजगार का तरीका है और व्यवस्ता है वो बदल रही है आज आज आटिफिशल इंटेलिजेंस आ रहा है नए नए टेकनॉलोजी और इनोवेशन का योग आ रहे है तो जो पहले टिपिकल रोजगार था सरकारी नौकरी मिल गई बड़े कारखाना बड़े पावर प्लांट लग गए वो आज विशों में बदल रहे हैं आज उद्धमी स्टार्ट अप नए युआ युवती चाहते हैं नए नए टेकनॉलोजी और इनोवेशन को इस्तेमाल करके नए रोजगार के अफसर पैदा करना तो लोग आज जॉब सीकर के बदले अमान में आदमी का समर्तन और आश्रवाद भाजपा के साथ गुजरात में पिछले 20 साल में काफी ग्रोथ हुआ है और गुजरात को देश का विकास का इंजन भी मानते हैं कल हाई कोटे कमेंट्स किया है कि गुजरात में फिक्स पेपे जो लड़के रख रहे है जोब में गुज़े लगता है फिक्स पे के उपर टेंप्ररी जॉब अगर दी जाती है तो वो एक रेगुलर देश पर में प्राइटिस है इसके मुझे स्पेसिविक टीटेल्स गुजरात का लोकल इशू है कोई लोकल इशू लोकल इशू से आप पोच जाना इसका मैंने जवाब दे दिया वो आपके सोच में हो सकते हैं मेरे हिसाब से तो यहां की जनता का समर्तन और आश्रवाद जितना उत्सास से हमें मिल रहा है वो भूमरेंग नहीं वो तो हमें आज फल दे रहा है जो अच्छा काम हमने तो दशक तक किया जिसके कारण बार बार लगा तार और फिर एक बार बाज़पा जीती है गुजरात में यह तो जनता का प्यार समर्तन आश्रवाद है और जहां तक कुछ लोगों की सोच है मैं समझता हूं हर एक व्यक्ति अपने हिसाब से सोच सकता है इसका मैंने कल बड़े विस्थार से लोगों को अर्थवेवस्ता के ओपर भी बात की और अर्थवेवस्ता पे तो जितना चाहे मैं उस पर उत्वोधन दे सकता हूं मेरा तो पेट सब्जेक्ट है आपको नहीं लग रहा है कि इस इलेक्शन मिस का एफेक्ट होगा मुझे नहीं लगता है कि वोटर या व्यापारी नराज हो रहा है हो सकता है कि कुछ लोगों को अभी तक पूरी तरीके से समझ में नहीं आयो उसके लिए केंद्र सरकार और राज़त सरकार और आखिर जीएस्टी तो मैं समत्ता हूं पुरे विश्वन ने सराना किये देश के हर पार्टी ने समर्तन किया थब जाके जीएस्टी आया जीएस्टी कोई एक पार्टी ने नहीं लाया कॉंग्रेस की छे फाइनाइन्स मिनिस्टर मिलके लेफ्टिस्ट वामपंती दो थे आम आदमी पार्टी त्रिणमूल देश के 29 स्टेट्स और सेंटर ने मिलके यूनानिमसली सर्वस समत्ती से जीएस्टी का पुरा प्रोसेस प्रोसीजर रेट सब नक्की किया इसमें अगर कुछ सुधार की आवशक्ता है तो ये तो एक ऐसी सरकार है जो पूरे समय लोगों की बात सुनती है और उसके हिसाब से अगर कुछ परिवर्तन की आवशक्ता पड़े तो करती है तो मैंने ही समझता हूँ कि लोगों में कोई ऐसा है कि वो एकदम हमारे खिलाफ हो गए लोगों के सुचाओ हमारे समक्ष आते रहते हैं छे तारिक को शायद जीएस्टी काउंसल की मीटिंग है हम अखेले इसमें कोई परिवर्तन नहीं कर सकते हैं जीएस्टी काउंसल सभी विश्यों के उपर सोच के पूरी काउंसल सरसमती से निर्ने लेती है और समय समय पे जिन लोगों पहले भी आप देखिए पिछली तीन-चार मीटिंग में किते परिवर्तन होए पिछली मीटिंग में तो शाहिए 63 आइटम के रेट भी कम किये गए प्रोसीजरल सिंप्लिफिकेशन काफी किया और आपको जैसे जैसे आप आगे देखेंगे जैसे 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 जनता की भावनाएं हमारे तक आएंगी और कुछ वियापारियों को जो संक्त दिखेगा उसको सुधार करने के लिए हम तो प्रहत ही पियुपियोशी तेल की किमतों के बारे में अभी बहुत ही चर्चा हो रहे है ये पूरे देश में इंफलेशन भी कहीं तेल की उपर बहुत ही निरीध़ करता है अगर कम होते हैं तो इंफलेशन आप अपने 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 मेहंगाई के बारे में जो ट्रैक रिकॉर्ड हमारी सरकार का रहा है वो शायद पहले वाचपई जी के समय था जब NDA 1 थी और उसके बाद अब मोदी जी के समय आप शायद भूल रहे हैं जिसको कई सिलेक्टिव मेमरी कही जाती है के यूपी एक दस वर्ष में महगाई किस तरीके से डबल डिजिट में चली गई थी और बढ़ते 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 जब मोदी जी की सरकार 2014 में आई तब पूरा देश कैसे महगाई से थ्रस था और कैसे मोदी जी की सरकार आने के बाद आत्रत दो, तीन, चार परसेंट पे आगे ही पिसले महीने के आकना तो शायद तीन सवा तीन परसेंट ही तो थोड़ा रेपेटिटिव हो रहा है मैडम, everybody is entitled to his opinion, the people of India are happy with our word. थैंक यू पिविल जीनो, थैंक यू, थैंक यू मित्रों आप सवनो आभार, खास करेंने पिविल जीनो, बै ऐसे नहीं हो, प्लीज, प्लीज, पिविल जीनो आभार मानुछू, गुजरात अनविकास आप बनने परियाए थी गयाँचे त्यारे, तमाम विरोधी वथान ड़ाँचे घणताने परियाश करेलो, गुजरात गवरो यात्रा 2002-1911, शाइबना नेतोतामा निकलिती, ये वगत्य पण वाथान ड़ाँच्वानो प्रियाश, ये तमाम नकारतमत्ता, विरोधी निवच्चे गुजरात नी जनताया भाती जनता पाटिने सासन प्रस्ता बिद्धेगीुचे अब फ्लेगोब थशे प्रस्ता बिद्धेगीुचे